एक और हल्का सा, ठीक है, ऑफिशियल टाइम तो होने दीजिए ना, उसके बाद बस ट्रक करेंगे हम लोग अच्छा से, कोई दिक्कत नहीं, कोई निश्चिंत रहिए। If sequence an converges to L and sequence Bn converges to M, नहीं M नहीं लेंगे, L1 लेंगे इसका नाम और इसका L2, क्योंकि उधर जब नेचुरल नंबर M लिखते हैं तो रोने ना लगे कहीं, ठीक है ना। L1 L2 ठीक है ना। Then sequence whose nth term is a1 bn plus a2 bn minus 1 plus so on an b1, that divided by n converges to L1 L2. एक सीक्वेंस सीधा ऑर्डर में और दूसरा उल्टा ऑर्डर में, प्रोडक्ट ऑफ सम। अब ये बोलिए कि इसमें कोई क्या समझाएँ, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? B1 B2 Bn, ये ऐसे टर्म नंबर घटता हुआ, A1 का बढ़ता हुआ। अब पिछले में जानते हैं एन एथ रूट के बाद एन प्लस वन एथ और two n plus two एथ रूट नहीं पूछे, क्योंकि वैसा वेराइटी कर चुके हैं डील किसमें, प्रोडक्ट वाले में। नहीं तो वो भी कह रहा था कि मेरा भी एक आध ऐसा हो जाता तो अच्छा लगता, वन बाई एन एथ के बजाय one by two n plus two एथ कुछ दे देते। बोला हो गया यार तुम्हारा हो गया, जाओ घबराना नहीं, तुम्हारी वेराइटी ये डील कर लिए हम लोग, सो नेवर पैनिक।
सर इसको बोलते क्या है?
क्या हुआ?
नाम क्या है? Cesaro?
हाँ, Cesaro's Theorem. और एक और आगे है स्टॉल सिसेरो Theorem, वो है मोनोटोनिक के बाद। अब मोनोटोनिक यहाँ नहीं, क्या ना ना, सम में पॉजिटिव की क्या जरूरत है, प्रोडक्ट में ना पॉजिटिव की जरूरत कि सबका प्रोडक्ट ले, सम में कोई एनथ रूट निकाल, तो ज्योमेट्रिक मीन थोड़े निकाल रहे हैं, तो अरिथमेटिक मीन है। अरिथमेटिक मीन के लिए कोई निगेटिव पॉजिटिव का रेस्ट्रिक्शन नहीं है, सबका निकलता है, ठीक है ना। लिख लिए और एकदम क्लियर है। हमारे लिए सैंडविच जिंदाबाद। कौन जिंदाबाद? सैंडविच जिंदाबाद।
जो सीक्वेंस कन्वर्जेंट है वो बाउंडेड भी होता है। क्या होता है? बाउंडेड भी होता है। कोई शक? ठीक है ना? और एन का लिमिट L1 है तो इसका मतलब L1 minus epsilon से लेकर L1 plus epsilon के बीच में सारे एन होंगे। और bn मन करे तो झूठ मूठ का लोग एक के लिए एप्सिलॉन वन एक के लिए, दोनों के लिए एक ही दीजिए, ठीक है ना? और एक चिल्लाएगा कि for all n greater than और इक्वल टू m one, दूसरा चिल्लाएगा for all n greater than और इक्वल टू एम टू। आप कहीं ये यूज करने देंगे कि नहीं देंगे? ठीक है ना? तो शुरू का एम वन टर्म छोड़ दीजिए, पीछे से एम टू टर्म छोड़ दीजिए। पीछे से एम टू टर्म में कौन दुखी है? बोलिए बी। और आगे से एम वन टर्म में कौन दुखी है? ए। तब फाइनाइट टर्म छोड़ के भी क्या करेंगे? फाइनाइट्स का सम फाइनाइट आएगा, फाइनाइट आएगा, that upon N खड़ा है ही, कहा कि मैं उसको जीरो बना दूंगा, छोड़ो उसको, बाकी बीच वाले को संभालो। बीच में कितना टर्म बचा? N minus M one plus M two. कोई दिक्कत? कोई दिक्कत? आगे से एम वन टर्म छोड़े, पीछे से एम टू टर्म छोड़े, तो बीच में कितना टर्म बच गया? N minus M one plus M two. अरे मजाक है, इनमें कोई दम नहीं है, बिल्कुल मजाकिया। और इन n minus M one plus M two terms, इन सब की मिनिमम वैल्यू क्या होगी? L one minus epsilon into L two minus epsilon, ठीक है ना? और उसके बाद इधर लिख देते हैं प्लस फाइनाइट प्लस फाइनाइट। कैसा रहा? मैं अब पापड़ बेलने वाला नहीं हूं, उल्टा हम कह देंगे कि आप अपने शब्द में लिखिएगा घर जाकर, तब आप समझिए। तो कोई नुकसान की बात नहीं है। इसके बीच में कौन आ गया? ए वन बी एन से लेकर, यस और नो प्लीज टेल। शांति नहीं, शांति से तो अच्छा है क्रांति हो जाए, ठीक है ना?
ये एक्सप्लेन करना है। N minus M one plus M two term.
अरे एम वन टर्म तक दुखी, एम टू टर्म तक दुखी, पीछे का एम टू टर्म छोड़ दिए, बी वन का दुख खत्म, आगे से एम वन टर्म छोड़ दिए, ए वन का दुख खत्म, बीच में ना ए वन दुखी, ना एन दुखी, ना बी एन दुखी, सबकी वैल्यू यहां से यहां के बीच में, यहां से यहां के बीच में, फिनिश्ड। इधर वाले के लिए जगह क्या
प्रोडक्ट है ना सर?
प्रोडक्ट है ना A one into B N.
हाँ मेरे भाई प्रोडक्ट है, लेकिन यहाँ तक कहता है कि मेरी वैल्यू कुछ भी फाइनाइट होगी। सीक्वेंस अगर कन्वर्जेंट है तो बाउंडेड तो है ना। बाउंडेड का मतलब सब टर्म फाइनाइट ही ना होगा। दो फाइनाइट को अगर m1 टाइम्स गुना करेंगे फाइनाइट ही ना मिलेगा। दो फाइनाइट को m1 टाइम्स m2 टाइम्स गुना करेंगे फाइनाइट ही ना मिलेगा। तो फाइनाइट लिखकर क्या बुरा किए? जो बीच
सर
A one
में,
ये सबने लास्ट में क्या लिखा है?
finite
प्लस प्लस लिखा है ये सब?
अरे ये फेप लिखे हैं फाइनाइट फाइनाइट, ठीक है ना। उसके बाद एन माइनस, मेरा हम डरे हुए तो हम हैं कि जगह तो बचा ही नहीं, ऐसे लिखना पड़ेगा नीचे लेस देन और इक्वल टू, बेकार छोटा लिखने गए थे, finite plus n minus m one plus m two times of L, L one plus epsilon into L two plus epsilon plus finite by N. कोई दिक्कत? अरे क्या ये सब बात बोलते हैं। फाइनाइट तक मैं दुखी हूँ, ए वन चिल्ला, एन चिल्ला रहा है, इधर के पीछे फाइनाइट तक भी दुखी है, ठीक है ना, बीच में दोनों सुखी है, हो गया। दोनों सुखी है का मतलब मैं यहाँ से यहाँ के बीच में, तू यहाँ से यहाँ के बीच में, कोई दिक्कत, कोई कष्ट
कहाँ से कहाँ तक सुखी है सर?
हो गया। कहाँ से कहाँ तक सुखी है, बीच में सब दोनों सुख में है, ठीक है ना।
N minus M one plus M two से लेकर।
पहला एम वन के बाद और इधर पीछे के एम टू के बाद, क्या कि पीछे एम टू टर्म्स तक B one, B two, B three ये आएगा।
चंचल भैया बर्बाद हो गए।
बी को एम टू तक कष्ट है, उसके आगे सुख में है। ए को एम वन तक कष्ट है, उसके आगे सुख में है। ए का सुख एम वन के बाद शुरू हुआ, बी का सुख एम टू के बाद शुरू हुआ, इसके पीछे बी सुखी, इसके आगे ए सुखी, तो इन दोनों के बीच में ए बी दोनों सुखी। अरे बाप रे बाप, ये पढ़ाई है, छुट्टी ना हो गया, छुट्टी हो गया इसलिए खेल हो रहा है पढ़ाई के बदले। ये सुख और दुख चल रहा है।
लेकिन हम घनघोर दुखी है सर।
हाँ तो दुख में रहिए, ठीक है ना। अगर ये नहीं पकड़ पाए कि कब सुखी कब दुखी। अब आइए मैं सीधे लिख रहा हूँ limit n tends to infinity epsilon tending to zero plus, finite by n zero, finite by n zero, this by n one, इधर से this into this epsilon tending to zero plus पे एल वन एल टू, उसकी भी एल वन एल टू, तो बीच वाले का एल वन एल टू। अगर ये भी पढ़ाई है तब तो हो गया पढ़ाई, फिर तो हर चीज पढ़ाई ही बन जाएगा। ये तो बोलिएगा कि पिछले वाले का कोरोलरी है, Cesaro साहब को अपना नाम लिखवाना था, लिखवा लिए। आपको दुख समझ में आया ना? कोई दुखद घटना और? ठीक। तो इस बीच वाले का भी लिमिट कितना हो गया? L one into L two. एक सीधा रहे, दूसरा उल्टा रहे, ठीक है ना? तो फिर भी प्रोडक्ट ऑफ सम का अरिथमेटिक मीन उनके प्रोडक्ट ऑफ लिमिट पे कन्वर्ज करेगा। फिनिश्ड। कोई दिक्कत? पहले एम वन टर्म के बाद एन के टर्म इससे बड़े होते हैं, ठीक है ना? पहले एम टू टर्म के बाद बी एन के टर्म इससे बड़े होते हैं और उससे छोटे, उससे छोटे क्रम से हो गया। Upper bound will be this, lower bound will be this. ये सब तो चाहते तो हम होमवर्क में दे देते कि do it by sandwich theorem, क्योंकि किताब में जाइएगा तो सैंडविच से मिलेगा ही नहीं, वो अपना कुछ और से देगा, तो होमवर्क हो जाता, ठीक है ना? नंबरिंग कितना था? हो गया, बस हो गया। आज आपको बताएं, आपने चौदह पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा लिया था। अरे, बस हो गया, हो गया, हो गया, बस बस हो गया, हो गया। ऐसे नंबर कितना था वो? 85, बस 87 हो जाएगा,
86. Yes sir.
बस लास्ट। ऐसे ही देखते
ऑड अशुभ होता है सर, मत करो सर, मत करो।
हो गया, खत्म खत्म। One plus one by N का पावर एन हो गया, ठीक है ना? Into cos inverse one by cos inverse one plus, कोई ट्रबल वन नहीं देंगे, कॉस वन देते हैं, जाइए, ठीक है ना? अच्छा मिलना चाहिए। One plus one by cos one by two, Dot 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 one plus one by one का power one into cos one by n जाइए, सब जाना पहचाना है। By n, this is equal to fill in the blanks, get away. और इसमें भी वो फायदा नहीं है कि एन के जगह पांच एन प्लस वन करवाएंगे तो क्या होगा, तो क्या आप जान रहे हैं कि दिस बाई एन को अलग से हैंडल कर लेंगे, अब फाइव एन और एन को जो है अलग से हैंडल कर लेंगे, तो उसमें आप माहिर हो चुके हैं। तो आपको दिख रहा होगा <clears throat> कि ये जो है पहला टर्म दूसरा टर्म से लेकर एनथ, और इधर से ये पहला टर्म दूसरा टर्म से लेकर एनथ, एक सीधा और दूसरा रिवर्स ऑर्डर में। आपको कुछ नहीं करना है हॉल में, ठीक है ना। आंसर इज इनटू, बस अब नहीं बोलेंगे। That is E by Cesaro's theorem. अब इसी में बदमाशी करना होगा तो ten n plus eleven E by ten, वो सब छोटा मोटा चीज है, वो सब देंगे भी नहीं अभी, कहेंगे कि ऐसा वेराइटी कर ली है, कोई दिक्कत।